हाय फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत करता हूं मैं अपने यूट्यूब चैनल में। बिहार के अंतर्गत जितने भी कार्यपालक सहायक जिनकी बहाली नहीं हुई है तो उनके लिए यहाँ पर बड़ा अपडेट है, बिल्कुल न्यू भर्ती 2021 के लिए। बिहार में लगभग आठ हज़ार तीन सौ छियासठ जो है ग्राम पंचायत है और सभी ग्राम पंचायतों में कार्यपालक सहायक की नियुक्ति होने वाली है, जो कि R T P C R counter पर बहाली होगी, आपको वहीं पर काम करना है। तो इसके लिए आवेदन आपको कैसे करना है, क्या आवेदन कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, पूरा अपडेट आपको हम देंगे वीडियो में, तो वीडियो को पूरा देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो न्यूज़ और नोटिस है ये आज के अखबार में आपको मिल जाएगा, जो कि पटना एडिशन में है। राज्य के सभी आठ हज़ार तीन सौ छियासठ ग्राम पंचायतों में दो दो कार्यपालक सहायकों का पदस्थापन किया जाएगा, यानी कि हर पंचायत में दो दो कार्यपालक सहायक होंगे। यानी कि मान लीजिए कि आठ हज़ार तीन सौ छियासठ ग्राम पंचायत है बिहार में, तो एक पंचायत में दो होगा, तो इंटू टू कीजिएगा तो ये लगभग पड़ेगा आपको सोलह हज़ार सात सौ बत्तीस कार्यपालक सहायक की ज्वाइनिंग की जाएगी। लेकिन यहाँ पर बोल रहा है कि पंचायतों में R T P C R counter को नियमित रूप से बेहतर संचालन को लेकर पंचायती राज विभाग ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है। यानी कि पंचायती राज विभाग के अंतर्गत ये नियुक्ति होगी R T P C R counter में। और अभी जो है फ़िलहाल हर पंचायत में एक एक कार्यपालक सहायक कार्यरत हैं। यानी समझिए बात को कि आठ हज़ार तीन सौ छियासठ ग्राम पंचायत में सभी में एक एक कार्यपालक सहायक पहले से काम कर रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पर दो दो रखा जाएगा, यानी कि आठ हज़ार तीन सौ छियासठ पहले से कार्यरत हैं और आठ हज़ार तीन सौ छियासठ न्यू यहाँ पर ज्वाइनिंग दी जाएगी, यानी कि आठ हज़ार तीन सौ छियासठ नई नियुक्ति होगी कार्यपालक सहायक की। और फिलहाल जो है एक एक कार्यरत हैं और एक एक बहाली होने वाला है, और सभी जो है संविदा पर हैं और आगे भी जो है इसी आधार पर रखे जाने के विचार चल रहा है, यानी कि संविदा पर ही रखे जाएंगे। और जो विभाग के यानी कि पंचायती राज विभाग के मुख्य अपर मुख्य सचिव अमृत लाल मीना, उनका कहना है कि पंचायतों में कार्यरत कार्यपालक सहायकों से जिला प्रशासन द्वारा पंचायत के अलावा अन्य कार्य भी लिए जाते हैं, इसलिए यह विचार किया जा रहा है कि R T P C R counter के लिए एक अलग से कार्यपालक सहायक की तैनाती पंचायतों में की जाए, ताकि R T P C R counter का काम प्रभावित नहीं हो। यानी जो पहले से एक एक ग्राम पंचायत में कार्यपालक सहायक काम कर रहे हैं तो उनसे जो है शासन व्यवस्था वगैरह जो ग्राम पंचायत में और भी जो बहुत सारे काम है, बहुत सारे काम देखे जाते हैं, तो वो काम उनसे लिया जाता है, जिससे कि R T P C R का काम, sorry R T P S counter पर काम बाधित होता है, काम पूरा नहीं हो पाता। इसी वजह से एक एक और कार्यपालक सहायक जो है सभी ग्राम पंचायत में खास करके R T P S counter पर रखने की जो है योजना बना रही है। ग्राम पंचायत के अंतर्गत जो है R T P C R counter पर बहाली होगी कार्यपालक सहायक की, जो कि पंचायती राज विभाग के अंतर्गत बहाली होगी। और 15 अगस्त से RTPS Counter को नियमित रूप से प्रतिदिन खोले जाने का निर्देश विभाग ने दिया है। यानी कि ये पहले से भी अपडेट आ रहा है कि 15 अगस्त से शुरू होगा RTPCR Counter। तो यहाँ पर जो है आवेदन कैसे करना है, एक्चुअली क्या है कि यहाँ पर नई बहाली नहीं है। जो जो ज़िलों में इसका बना है पैनल, तो उस पैनल से जो है अभी फ़िलहाल एग्ज़ाम हुआ था Beltron के थ्रू, जो कि इकतीस सात को हुआ था, उसमें से, और अभी मैंने एक वीडियो बनाया है कि जो जो पैनल पे बचे हुए हैं जिनका कि सिलेक्शन हुआ था BPSM के थ्रू, लेकिन उनको जो है ज्वाइनिंग नहीं मिला है, तो अब जो है दोबारा Beltron data entry operator N I O S के आधार पर उनका एग्जाम होगा और वो पास करेंगे तो उनका ज्वाइनिंग दिया जाएगा। यानी जितने भी कार्यपालक सहायक हैं जिनका पैनल बना हुआ था अपने अपने जिला में लेकिन ज्वाइनिंग नहीं हो पाया है, सबको यहाँ पर एग्जाम लेकर के ज्वाइनिंग दिया जाएगा। तो जितने भी कार्यपालक सहायक हैं सबके लिए बड़ा अपडेट ये है कि आप लोग Beltron D O N I S का जो एग्ज़ाम है उस पैटर्न पर तैयारी शुरू कर दीजिए। आप लोग को बहुत जल्द एग्ज़ाम फिर से होने वाला है। एक तो हुआ है इकतीस सात को, जो कि कार्यरत कार्यपालक सहायक थे, यहाँ पर जिनका पैनल बना हुआ है ज्वाइनिंग नहीं हुआ है, उनका यहाँ पर एग्ज़ाम होगा और जल्दी जल्दी ज्वाइनिंग होगा आप लोग का सभी RTPS Counter में। तो उसके लिए क्या करना है, आपको तैयारी शुरू कर देना है। बिल्कुल मेरे बहुत सारे वीडियो अपलोड हैं चैनल पर, उसका लिंक, कौन से बुक से तैयारी करें, ई बुक और प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन बुक, सब कुछ मैं डाल दूंगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो ताकि आप आसानी से क्रैक कर सकें Beltron DEO का एग्जाम और आसानी से आप लोग का ज्वाइनिंग भी हो जाएगा। ठीक है, तो जाइए और फटाफट चेक कीजिए डिस्क्रिप्शन में Beltron DEO का बुक, उसका वीडियो बहुत सारा है और किस तरह पूछता है क्वेश्चन प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन में मिल जाएगा आपको। ठीक है, तो यहाँ पर नई बहाली नहीं है, बल्कि यहाँ पर जिनका पहले से बना हुआ है पैनल उनका ही यहाँ पर ज्वाइनिंग होने वाला है। ठीक है, तो यही था अपडेट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.